देखिए, आज हमारे एक नया सा टॉपिक समझे या फिर एक नया टर्मिनोलॉजी समझे, जिसका नाम है Congenital megacolon. हम इसको समझते हैं, ये छोटे मोटे ये टर्मिनोलॉजी है जो पढ़ते समय या फिर कहीं लिखा हुआ रहता है और जल्दी समझ में नहीं आता है। इसका मतलब क्या है? कंजेनाइटल का मतलब है जन्मजात, मेगा मीन्स बड़ा, कोलोन मीन्स कोलोन वाला पार्ट। कोलोन हमारा कहाँ पाया जाता है? large intestine में पाया जाता है। यानी large intestine का कोई सा भी कोलोन का एक पार्ट अगर वो चौड़ा हो जाए, उसमें डिस्टेंशन पैदा हो जाए, वो अपने नॉर्मल उसके जितने ल्यूमन है वो ल्यूमन ज़्यादा एक्सटेंड कर जाए, उसमें एक्सटेंशन आ जाए, तो उसी चीज़ को हम बोलते हैं Congenital megacolon. और ये जन्मजात होती है, बाय बर्थ डिफेक्ट होती है ये। जैसे कि मान लीजिए कि ये कोलोन है, ये असेंडिंग कोलोन, ये ट्रांसवर्स कोलोन और ये डिसेंडिंग कोलोन। सपोज करो इस वाले रीजन में ये वाला कोलोन का ये वाला पार्ट है, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा ये आप देख रहे हो कि ये डिस्टेंट हो गया है, that means चौड़ा हो गया है, अपने नॉर्मल जो इसकी जितने ल्यूमन की थिकनेस है उससे ज़्यादा हो गया है। तो इस तरह का अगर जन्मजात ही चीज़ें होता है कि, कि कोलोन का कोई एक ऐसा रीजन, एक ऐसा पार्ट जो चौड़ा होता है, जो अपने नॉर्मल जितनी उसकी डायमीटर होती है या थिकनेस होती है उससे ज़्यादा हो जाता है, और उसकी एक रेंज रखी गई है छः या सात सेंटीमीटर के आसपास जब हो जाए या उससे ज़्यादा हो जाए, तब हम उस केसेस को Congenital megacolon बोलते हैं। यानी मेगाकोलोन यानी कि कोलोन का बड़ा होना, चौड़ा हो जाना, Congenital megacolon बस यही है। और।